देहं नाहं कोहं सोहं। जीवी सुब्बरामैया की दो पुत्री थी, एक का नाम ललिता और दूसरी का नाम इन्दिरा था। सुब्बरामैया सपरिवार भगवान श्री रमण महर्षि का दर्शन करने नियमित आया करते थे। रमण महर्षि का दर्शन करने आने में उन्हें यातायात की बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता था। वे एक बार महर्षि का दर्शन करने आए। उस समय की यह घटना है। उनकी छोटी पुत्री इन्दिरा पाँच वर्ष की थी। वह बहुत ही चंचल, नटखट और शरारती थी। सभा भवन में बहुत से भक्त महर्षि का सत्संग कर रहे थे। एक भक्त ने महर्षि से पूछा, भगवान, हम संसार में हैं और संसार के कर्मों में कर्मों में व्यस्त रहते हैं। सांसारिक कर्मों को करते हुए भी हम अपने मन को किस प्रकार शांत रख सकते हैं? महर्षि ने उत्तर दिया, यदि हमारे भीतर कर्तापन नहीं होगा तो हम संसार के सभी कर्म करते हुए भी शांत रह सकते हैं। जहाँ सत्संग चल रहा था उसी सभा भवन में इन्दिरा खेल रही थी तथा शोरगुल करते हुए इधर उधर घूम रही थी। वहाँ के वस्तुओं, कभी पुस्तक को लेकर तो कभी महर्षि के डंडा भिक्षा पात्र तो कभी सोफा के पास रखी छड़ी को लेकर खेल रही थी। रमण महर्षि ने इन्दिरा से पूछा, माँ, तुम क्या कर रही हो? इन्दिरा ने उत्तर दिया, मैं कुछ भी नहीं कर रही हूँ, मैं शांत और स्थिर हूँ। इसे सुनकर सभी लोग हंसने लगे क्योंकि इन्दिरा बहुत शरारत कर रही थी और बता रही है कि मैं कुछ नहीं कर रही हूँ, मैं शांत और स्थिर हूँ। महर्षि ने हंसते हुए उपस्थित भक्तों की ओर देखते हुए कहा, देखो, ठीक इसी प्रकार संसार के कर्म करना चाहिए। वह कार्य कर रही है, लेकिन वह बता रही है कि मैं शांत और स्थिर हूँ। यह आत्मज्ञान का सार है। एक व्यक्ति कोई भी कार्य कर सकता है, फिर भी वह शांत और स्थिर रह सकता है। इस यात्रा के समय एक दिन इन्दिरा ने महर्षि के तेलुगु भाषा के उपदेश सारम के पृष्ठ को पलटते हुए पढ़ना आरंभ किया। उसमें चार पंक्तियां संस्कृत में देहं नाहं कोहं सोहं, अर्थात मैं शरीर नहीं हूँ, तुम कौन हो, मैं ब्रह्म हूँ, लिखा हुआ था। उसने उसको पढ़ा। इन्दिरा ने जब इसे पढ़ा तो महर्षि ने कहा कि यह पर्याप्त है, तुमको और आगे पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। तुमने जो पढ़ा वह सर्वश्रेष्ठ ज्ञान है, तुम उसे अपना मंत्र बना लो। विश्वनाथ स्वामी नामक एक भक्त रमण महर्षि और इन्दिरा के बीच इस विलक्षण वार्तालाप को सुन रहे थे। विश्वनाथ ने महर्षि से कहा, यह छोटी बच्ची इस सर्वश्रेष्ठ ज्ञान को समझेगी क्या?
महर्षि ने विश्वनाथ को उत्तर देते हुए कहा, ओह, समझने से ही क्या जानना हो जाता है? तुम सब जानते हो तो क्या तुम सब समझ गए हो? विश्वनाथ यह सुनकर चुप रह गए। रमण महर्षि जब भी इंदिरा को देखते तो उसके, उसको इस मंत्र को दोहराने के लिए कहते। बहुत जल्द ही उसने इसे कंठस्थ कर लिया। महर्षि प्रतिदिन की तरह अरुणाचल पहाड़ी पर घूमने के लिए जा रहे थे। उसी समय दोनों लड़की ललिता और इंदिरा रमण महर्षि से विदाई लेने के लिए आईं। दोनों ने महर्षि से कहा कि हमें घर जाना होगा। यह कहते हुए इंदिरा रोने लगी। इंदिरा के पीठ को प्यार से थपथपाते हुए महर्षि ने कहा, तुम अपनी जगह जाओ। इंदिरा की यह अंतिम यात्रा सिद्ध हुई और मैं अपनी जगह जाता हूँ, पहाड़ी की ओर संकेत करते हुए। घर वापस आने के बाद दोनों बच्चियों ने अपने पिताजी सुब्रमाया को पत्र लिखा। उस समय वह आश्रम में ही थे। ललिता ने अपने पिताजी को लिखा कि महर्षि को बता दीजिए कि मैं अगली कक्षा में चली गई हूँ, जबकि इंदिरा ने लिखा कि वह अविरल मंत्र का जाप कर रही है और आपका रमण महर्षि ध्यान कर रही है। इस पत्र को पढ़कर महर्षि बहुत आनंदित हुए। इसके कुछ दिनों के बाद ही इंदिरा ने इस नश्वर शरीर का त्याग कर दिया। अपने अंतिम सांसों तक वह देहं नाहं कोहं सोहं, देहं नाहं कोहं सोहं का जाप कर रही थी। इंदिरा के अंतिम संस्कार के स्थान पर उसके पिता सुब्बरामैया ने एक समाधि का निर्माण किया, जिस पर लिखा हुआ था, देहं नाहं कोहं सोहं।